Welcome back, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। दो तीन चीज़ आज, पहली ये कि जो हमने स्ट्रैटेजी बनाई थी क्या हुआ। जैसे कि मैंने कहा था कि ट्यूसडे नहीं वेंसडे को पोजीशन एग्जिट करना है, मंडे हमने पोजीशन ली थी, पहली चीज़ वो। दूसरी चीज़ एक्सपायरी क्या प्लान कर सकते हैं। तीसरी चीज़ अगर आपने हेजिंग नहीं सीखी है तो अभी भी वक्त है जाकर सीख लो, क्योंकि आप देख रहे हो मार्केट का behaviour and this behaviour is to be continued. आगे आपको ये मोमेंटम कंटिन्यू मिलने वाला है, इसलिए मैं ये कह रहा हूँ focus on learning, so go and learn hedging. Hedging क्यों? क्योंकि आपको बड़े प्रॉफिट टारगेट करने के लिए प्लेटफॉर्म के साथ साथ क्या कर रहा है, आपको सेव कर रहा है। आज बैंक निफ्टी में हज़ार पॉइंट का गिरावट था, फिर भी हमारी स्ट्रैटेजी में अगर आप क्लोजिंग तक लेके जा रहे हो तो भी आपकी जो स्ट्रैटेजी वो लॉस में नहीं आ पाई। बट क्या ऐसा आपके साथ भी हो रहा है? इसीलिए फर्स्ट लर्न हेजिंग। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, कोर्स ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है, बहुत सारे लोगों ने ज्वाइन किया है, लाइव क्लासेस चल रहे हैं, Telegram ग्रुप उसमें मिल रहा है आपको, प्रीमियम ग्रुप, इसके साथ साथ रिकॉर्डेड वीडियो भी मिल रहे हैं। ओके, सो चलो आते हैं वापस से अपने वीडियो पे। हमने स्ट्रैटेजी बनाई थी, क्या चार परसेंट प्रॉफिट बुक किया वो देखते हैं, ठीक है। अगर आपको याद हो, अगर याद नहीं है तो मंडे जो मैंने, संडे जो मैंने स्ट्रैटेजी अपडेट की थी, गो एंड चेक। रेंज मैंने क्या बताया था, यही बताया था कि मार्केट अपसाइड यहाँ तक, डाउन साइड ये वाला रेंज, मार्केट इसी के बीच आपको घूमता मिलेगा, यहीं पे घूमता मिल रहा है, बट अभी क्लोजिंग एक्सपायरी नहीं हुई है। बट मैंने क्या कहा था, ट्यूसडे तक ही। और आज सुबह Telegram पे मैंने लगभग मॉर्निंग में ही दस बजे के आसपास मैंने आपको अपडेट दे दिया था कि पोजीशन में प्रॉफिट बुक कर लो। प्रॉफिट कितना आ रहा है, लगभग चार परसेंट के आसपास। एग्जैक्ट दस बजे मैंने आपको मैसेज दिया था अपने Telegram ग्रुप पे, जाके चैन चेक कर लो, Money Management के नाम से है, ठीक है। क्यों बुक कराया और आ, क्यों हमने वेट नहीं किया, यहाँ पे डिस्कस करेंगे, सीखने को मिलेगा आपको बहुत कुछ। ओके, तो बने रहो वीडियो में लास्ट तक। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल भी सब्सक्राइब करो, ठीक है। तो ये जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये हमारा रेंज था, ये हमारा रेंज ब्रेक नहीं हुआ, फिर भी हम पोजीशन से एग्जिट हो गए सुबह। क्यों? ठीक है, मार्केट में एक पैनिक वाली कंडीशन नज़र आ रही थी, ठीक है। मैंने एक यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर रखी थी कि अगर ये लेवल ब्रेक करने लगेगा तो मैं पोजीशन से एग्जिट होऊंगा, लेकिन ठीक है, इसको भी बहुत हैंडल किया मार्केट ने और मैं सुबह ही पोजीशन से निकल गया, जबकि आपको गिरावट सेकंड टाइम में देखने को मिला है। क्यों निकला मैं पोजीशन से और फिर नेक्स्ट प्लानिंग हमारी क्या है वो डिस्कस करते हैं, ठीक है। लगभग स्ट्रैटेजी हमारी ये थी, चौदह हज़ार के आसपास का प्रॉफिट दिखा रहा है। देखो क्यों निकला मैं पोजीशन से। सबसे पहली बात है, इस पोजीशन को डिप्लॉय करने में आपका मार्जिन कितना लगा था, लगभग लगभग पाँच लाख के आसपास, ठीक है, जिसमें आपका मैक्सिमम प्रॉफिट कितना हो सकता था, बाईस हज़ार के आसपास प्रॉफिट था और लॉस आपका लगभग एक लाख प्लस में जा रहा था, इतना हो सकता था। मैंने आपको बताया था कि प्रॉफिट के अकॉर्डिंग जितना भी मेरा प्रॉफिट मैं टारगेट कर रहा हूँ उसका हाफ में लॉस का अगर मेरे को मार्केट फेवर नहीं करता तो मैं एग्जिट हो जाऊँगा।
और मैं हमेशा ये कहता हूँ, किसी पोजीशन को मान लो मैंने कोई स्ट्रेटजी बनाई उसमें बाईस हज़ार का आपको प्रॉफिट दिखा रहा तो यहाँ तक वेट नहीं करने का, ठीक है। पंद्रह हज़ार भी आपको मिल गया तो बहुत है, दस हज़ार भी मिल गया तो पोजीशन बुक कर लो, दूसरी पोजीशन बनाओ, क्योंकि मार्केट का सिनेरियो अभी बिल्कुल भी डिफरेंट है। हर दिन आपको एक नया मूव देखने को मिल रहा है, हाई वॉलेटिलिटी देखने को मिल रही है, ठीक है। तो पोजीशन से निकलने का रीज़न क्या है, प्रॉफिट हमने क्यों बुक कराया आपको, ये आपने एंट्री कितने पे ली थी, ये एटी रुपीज़ में बेचा था, ठीक है, ट्वेंटी एट पे एग्जिट हो गया। ये फोर्टी रुपीज़ में बाई किया था, बारह रुपये पे एग्जिट हो गया। इसी तरह से एटी वन में बेचा था, बाईस पे एग्जिट हो गया, ठीक है। उसका रीज़न ये है कि हमें यहाँ पे लगभग कितना सोलह हज़ार के आसपास मिला है प्रॉफिट, ठीक है। किसी ने चौदह हज़ार लिया, किसी ने पंद्रह हज़ार, इस तरह से प्रॉफिट बुक हुआ है। टोटल प्रॉफिट कितना बुक होना था, बाईस हज़ार, मार्जिन कितना था, पाँच लाख। तो ऑलरेडी ये आपको तीन परसेंट के ऊपर प्रॉफिट दे रहा था और मैक्सिमम प्रॉफिट अपना कितना हो सकता था, चार परसेंट। तो एक परसेंट के लिए रिस्क क्यों लेना, जबकि आपको मार्केट में लग रहा है कि अनसर्टेनिटी बनी रह सकती है, इसलिए हमने प्रॉफिट बुक किया। ध्यान रखना आप भी आगे भी कभी भी कोई पोजीशन बना रहे हो, प्रीमियम ऑलरेडी, प्रीमियम ऑलरेडी आपका डीके हो चुका है। क्यों? मंडे पोजीशन, मंडे मार्केट में कैसी वॉलेटिलिटी थी आपने देखा, बिल्कुल भी चॉपी मार्केट था। ट्यूसडे आपको एक ऑफ मिला और आज वेंसडे, ठीक है, तो आपको थीटा डीके का बहुत अच्छा फायदा मिला क्योंकि आपने रेंज कहाँ बनाया था, इतना दूर रेंज बनाया था, ठीक है। हमेशा ऐसी अपॉर्चुनिटी आपको नहीं मिलती है, समझ में आया? तो कभी भी आपको ध्यान रखना है जब भी आप मार्केट में पोजीशन बना रहे हो और प्रॉफिट आपको क्या मिल रहा है, आपने चार परसेंट पाँच परसेंट का टारगेट करा, तीन से चार परसेंट मिल रहा है, प्रॉफिट बुक करके निकल जाओ। क्योंकि यार ये दो दिन में आपको इतना प्रॉफिट मिला है, दो दिन में तीन से चार परसेंट, दो दिन में प्रॉफिट मिला है। अभी आपके पास एक्सपायरी बाकी है, ठीक है, उसके बाद एक्सपायरी के साथ साथ उसके बाद नेक्स्ट वीक भी ट्रेड लेंगे, अभी पूरा महीना बाकी है, तो एक एक ट्रेड पे अगर तीन तीन परसेंट में निकाल रहे हो तो आपका बहुत हो जाता है, मंथली बहुत हो जाता है। तो ये रीज़न था, हमने आज प्रॉफिट बुक कर लिया, ठीक है। तो इसी तरह आप भी प्रॉफिट बुक करते रहो। अभी नेक्स्ट हम क्या टारगेट कर सकते हैं, बैंक निफ्टी में ही आपको बने रहना है, तो पोजीशन क्या ले सकते हो। देखो ट्रेंड ओवरऑल बेयरिश है, जब तक ये लेवल मेरा ब्रेक नहीं करेगा मैं थोड़ा सा वेट करूंगा। स्टिल मुझे लगता है कि अगर कल गैप डाउन में ब्रेक कर गया है ना, और कल एक्सपायरी भी है, तो मोमेंटम ज़्यादा रह सकता। तो आपको क्या करना है, मान लो क्या है बैंक निफ्टी की क्लोजिंग क्या आई है, लगभग पैंतीस हज़ार चार सौ के आसपास। तो अगर पैंतीस हज़ार के आसपास निफ्टी खुलती है बैंक निफ्टी, तो मेरी जो स्ट्रैटेजी रहेगी वो क्या रहेगी, हम बुल कॉल स्प्रेड में हम क्या करते हैं, मान लो थर्टी फाइव थाउजेंड निफ्टी चल रही है तो हम क्या करेंगे, थर्टी फाइव थाउजेंड की कॉल ऑप्शन क्या करते हैं, बाय करते हैं और इसके ऊपर वाली सेल करते हैं, मान लो थर्टी फाइव टू हंड्रेड या थ्री हंड्रेड इस तरह से सेल करते हैं। पर कल जो स्ट्रैटेजी रहेगी वो बिल्कुल उल्टी रहेगी। कैसे, मान लो थर्टी फाइव थ्री पे खुली तो मैं थोड़ा ऊपर जाऊंगा, थर्टी फाइव सिक्स हंड्रेड इसको सेल करूँगा, पहले सेल करूँगा और थर्टी फाइव नाइन हंड्रेड या थर्टी फाइव एट हंड्रेड इससे मैं हेज करूँगा बाई करके, इसको सेल करूँगा, इसको बाई करूँगा। मतलब क्या हुआ, कल मैं वर्टिकल स्प्रेड पे काम करूँगा, मतलब मार्केट बार बार अगर ऊपर गया तो मैं पोजीशन बेचने की कोशिश करूंगा, क्योंकि ओवरऑल मार्केट जो है ट्रेंड वो बिल्कुल भी बेयरिश लग रहा है, ठीक है। उसके ऊपर मैं सेपरेट वीडियो लेके आऊँगा कि मार्केट में ट्रेंड बेयरिश है तो आप कैसे काम कर सकते हो। फिलहाल कल के लिए क्या करना है, आपको वर्टिकल स्प्रेड पे काम करना है, मतलब जब भी ऊपर जाए तो पहले कॉल बेचो और उसको दूर से हेज करो, ठीक है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ हेजिंग भी आपको सीखना जरूरी है। तो this was all about our strategy जो हमने बुक किया और Hedging Course के बारे में मैंने आपको बता दिया, और कल हम क्या कर सकते हैं इन शॉर्ट मैंने आपको बता दिया, ठीक है। बहुत ज़्यादा मैं आपको घुमा नहीं रहा हूँ। अल्टीमेटली क्या करना है आपको, लास्ट में क्या चाहिए, प्रॉफिट चाहिए, ठीक है। तो प्रॉफिट पे ही फोकस करना है, ये स्ट्रैटेजी वो एडजस्टमेंट इतना ध्यान नहीं देना है, ठीक है। और कल मैं जो स्ट्रैटेजी बना रहा हूँ, ठीक है, अब स्ट्रैटेजी बना रहा हूँ तो और मार्केट में अगर कैसा रहता है, मैंने स्ट्रैटेजी बनाया बीस हज़ार का मैं टारगेट कर रहा हूँ प्रॉफिट, तो दस हज़ार का उसमें स्टॉप लॉस रखूँगा। मान लो बीस के का मेरा टारगेट है तो दस का आपका स्टॉप लॉस भी रहेगा। क्यों, मैं हेजिंग में काम कर रहा हूँ, मार्केट मैं मुझे ऐसा लग रहा है बेरिश है, लेकिन मार्केट अगर मेरे को फेवर नहीं किया तो मुझे लॉस हो सकता है। इसीलिए मैं क्या करूँगा, हेजिंग तो करूँगा ही, साथ में रिस्क टू रिवार्ड रेशियो ये मैं प्रॉपर मैनेज करने वाला हूँ, ताकि मेरी ट्रेडिंग साइकोलॉजी और रिस्क मैनेजमेंट प्रॉपर मैनेज रहे, बिगड़े नहीं। अगर लॉस भी जाए तो मैं दूसरी पोजीशन बराबर लेके उसमें बराबर ट्रेड कर सकता हूँ, करेक्ट है। तो कल क्या करना है, वर्टिकल स्प्रेड, पहले कॉल बेचना है, बाद में बाई करना है, पोजीशन एक साथ एग्जीक्यूट करना है, लेकिन दोनों आउट द मनी में ही काम होना है, दोनों ओटीएम में ही काम होना है, ठीक है। नियर वाली बेचेंगे और फार वाली बाई करेंगे। एंड स्ट्रैटेजी से रिलेटेड मैं आपको अपडेट भी Telegram पे देता रहूँगा, इसलिए be a part of my Telegram channel जो Money Management के नाम से है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज के लिए बस इतना ही, आगे मैं स्ट्रैटेजीज आपको बताता रहूँगा, मार्केट का व्यू देता रहूँगा। Thank you so much.